अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है।
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है flywheel aviation Academy.
जो देता है flywheel aviation academy.
Flywheel aviation academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
नए साल में एक संकल्प की जरूरत है और वो संकल्प है अपनी निजी जानकारी किसी के साथ शेयर नहीं करेंगे, खासकर बैंक खातों को लेकर सतर्क रहेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि कोरोना काल में जहां एक तरफ ऑनलाइन कारोबार की अपरिहार्यता बढ़ गई है, तो वहीं इससे जुड़ी फ्रॉड यानी धोखाधड़ी और जालसाजी भी बढ़ गई है। दूसरे शब्दों में कहें तो साइबर अपराध के मामलों की बाढ़ सी आ गई है। ठग नए नए पैंतरे अपनाकर लोगों का खाता साफ कर रहे हैं, तो बच्चों के खिलाफ बढ़ता साइबर अपराध भी एक बड़ी चुनौती बनकर खड़ा है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार 2020 में बच्चों के खिलाफ साइबर अपराध में बड़े पैमाने पर वृद्धि दर्ज की गई है। वर्ष 2019 से अगर तुलना करें तो 2020 में बच्चों के खिलाफ साइबर अपराध के मामलों में 400% से अधिक वृद्धि दर्ज की गई है।
उपराजधानी में हाल ही में आए प्रदेश के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने कहा कि साइबर अपराध की रोकथाम के लिए राज्य के हर जिले में साइबर थाना अथवा सेल बनाया जाएगा। साइबर अपराध को गंभीरता से लेते हुए गृह विभाग ने इस आशय का फैसला लिया है। उन्होंने बताया कि जिस तरह लोग अभी पुलिस थानों में जाकर अलग-अलग तरह के अपराधों के बारे में शिकायतें दर्ज कराते हैं, उसी तरह साइबर अपराधों की शिकायत अब साइबर पुलिस थानों में दर्ज की जाएगी। साइबर अपराध की बढ़ती संख्या को देखते हुए पुलिस भी बेहद गंभीर है। इन मामलों की गुणवत्तापूर्ण जांच करके आरोपियों को सजा दिलाना जरूरी है। कौशल का विकास करने के लिए पुलिसकर्मियों को विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। नए साल में महिला अपराध में कमी, दोषियों को सख्त सजा दिलाना तथा कानून व्यवस्था को बनाए रखना तथा पुलिस की छवि को जनता की हितैषी बनाना उनकी प्राथमिकता है।
विशेषज्ञ भी मानते हैं कि आज के समय में बेरोजगार होने के कारण लोगों को कोई नौकरी न मिलने के कारण कुछ व्यक्ति साइबर क्राइम का हिस्सा बनते जा रहे हैं, क्योंकि पैसे की तंगी आने की वजह से 18 से 25 साल की उम्र के नौजवान साइबर क्राइम का हिस्सा बनते जा रहे हैं। इसे रोकना ही होगा, क्योंकि आज के युग में ज्यादातर लोग इंटरनेट का उपयोग बहुत तेजी से कर रहे हैं। 18 से 25 वर्ष के नौजवान फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आदि का उपयोग अधिक मात्रा में करते हैं। इन पर साइबर अपराधियों की नजर है। कह सकते हैं कि फ्रॉड करने वालों ने आपदा को ही अवसर बना लिया है। नतीजतन ऑनलाइन बैंकिंग ट्रांजैक्शन से जुड़े फ्रॉड दो गुना रफ्तार से बढ़ रहे हैं। चूंकि इंटरनेट, नेट बैंकिंग, यूपीआई का चलन सब्जी ठेले से लेकर गांव के मजदूर, किसान, श्रमिक वर्ग तक तेजी से बढ़ा है। वहीं जागरूकता और सतर्कता की कमी के कारण इन सभी को डिजिटल फर्जीवाड़े से भारी क्षति भी उठानी पड़ी है।
गत दिनों सेना का अधिकारी होने का झांसा देकर साइबर अपराधियों ने शहर के मेडिकल इक्विपमेंट विक्रेता को लाखों रुपए का चूना लगाया। मामला बजाज नगर स्थित शिव सुंदर अपार्टमेंट निवासी नागनाथ गौतमराव कौठेकर से जुड़ा है। उनकी लक्ष्मी भवन चौक में आरएस मेडिटेक नाम से मेडिकल इक्विपमेंट खरीदी बिक्री व मरम्मत करने की दुकान है। 2 से 3 दिसंबर 2021 की दोपहर में आरोपी मंजीत सिंह और मेजर कुलदीप सिंह नाम से नागनाथ को अलग अलग नंबरों से फोन आए। आरोपियों ने उसे बताया कि वे सेना के अधिकारी हैं और सेना के अस्पताल के लिए उन्हें दो ईसीजी मशीन खरीदनी है। आरोपियों ने इसका पेमेंट ऑनलाइन करने की बात कही। झांसे में आए नागनाथ ने ओटीपी नंबर शेयर किया। नंबर शेयर करते ही आरोपियों ने नागनाथ को कुल अट्ठारह लाख तिरासी हजार छः सौ सात रुपये का चूना लगा दिया। इसी तरह इंटरनेट बैंकिंग चलाने में समस्या आने पर कामठी रोड गोकुल नगरी स्थित सोना अपार्टमेंट निवासी अमित कुमार प्रसाद, जो रेलवे में टीटीई है, उन्होंने नेट पर सर्च कर संबंधित कस्टमर केयर का फ़ोन नंबर खोजा और उसमें अपनी समस्या बताई। कस्टमर केयर का कर्मी बनकर बात करने वाले अपराधी ने अमित कुमार को एक लिंक भेजी। उस लिंक में पूछी गई जानकारी अमित कुमार ने भर दी। ओटीपी नंबर शेयर करते ही अमित कुमार के खाते से चार लाख पचास हजार रुपये की रकम निकाल ली गई। यह वाकया तीन दिसंबर 2021 को दोपहर में हुआ।
साइबर जानकार कहते हैं कि साइबर क्राइम अब एक नए तरह का युद्ध है। इसमें हर रोज बड़े स्तर के खतरे उठाने पड़ रहे हैं। रोजाना भेजे जाने वाले मेल्स में से 90% स्पैम मेल होते हैं। इसमें किसी लिंक को क्लिक करने को कहा जाता है। इसके जरिए हर सेकंड ऑनलाइन क्राइम या यूं कहे तो लाखों की ठगी होती होती रहती है। बड़ी रकम जीतने की बधाई, असाधारण रिटर्न वाले निवेश प्लान के ऑफर में भी लोग आसानी से फंसे जा रहे हैं। फिशिंग मेला अथवा विशिंग फोन कॉल आधारित घोटाले पर साइबर ब्रॉड की दुनिया में सबसे तेजी से प्रचलित हो रहे हैं। इन अपराधों से निपटने में करोड़ों रुपयों की चपत भी लग रही है। हर रोज इस तरह के मेलों से लोग दो चार हो रहे हैं। हर रोज बड़ी तादाद में लोग ठगे जा रहे हैं। ज्यादातर साइबर अपराधों का उद्देश्य पैसा कमाना होता है, जिसके चलते वित्तीय धोखाधड़ी लगातार बढ़ती जा रही है।
कहने को तो साइबर क्राइम को रोकने के लिए देश में वर्ष 2000 में IT act पास हुआ। इसमें चौरानवे सेक्शन एवं तेरह चैप्टर बनाए गए। तमाम जनपदों में IT cell गठित किए गए हैं, लेकिन यह रिपोर्ट दर्ज करने तक ही सीमित है। साइबर अपराधी तक पहुंच पाना अब भी टेढ़ी खीर साबित हो रहा है, जबकि साइबर ठगी से दोहरा आर्थिक नुकसान हो रहा है। एक तरफ आम आदमी के खातों से पैसा निकल रहा है तो दूसरी तरफ सरकार नियामक अधिकरणों तथा बीमा कंपनियों की ओर से इस धोखाधड़ी से बचाव के उपायों पर भी एक बड़ी धनराशि खर्च होती है। बैंकिंग एवं बीमा साक्षरता के बाद भी अधिकांश खाताधारक यह नहीं समझ पा रहा है कि कोई भी असली कंपनी उनसे उनके खाते या पासवर्ड की जानकारी नहीं मांगती, नहीं सिक्योरिटी क्वेश्चंस का वेरिफिकेशन करने को कहती है, लेकिन आम ग्राहक वेरीफाई अकाउंट प्रोसेस व कीवर्ड जैसे शब्दों के जाल में फंस जा रहा है।
जानकारों के मुताबिक बैंक ग्राहकों के साथ होने वाले अधिकांश धोखाधड़ी के मामले जागरूकता के अभाव में होते हैं। सरकार, बैंक और रिजर्व बैंक लगातार अभियान चलाते रहते हैं, जिसमें बैंक से जुड़ी धोखाधड़ी से बचने के उपाय बताए जाते हैं। लेकिन अधिकांश मामलों में लोग किसी लालच के चक्कर में या अपनी गलती की वजह से धोखेबाजों के हाथों अपनी रकम गंवा देते हैं। बैंक के नियमों के मुताबिक अगर कोई ग्राहक स्वयं किसी धोखेबाज को अपनी सभी जानकारियां और ओटीपी भी दे देता है तो बैंक इसकी जिम्मेदारी नहीं लेगा। इसी वजह से कई लोगों को धोखा उठाने के बाद अपनी रकम वापस नहीं मिलती। रिजर्व बैंक के मुताबिक कोई भी बैंक या बैंक का अधिकारी फोन कर आपसे बैंक के कार्ड, आपकी जानकारियां, कार्ड के सीवीवी नंबर या ओटीपी की जानकारी नहीं मांगता।
अधिकतर लोगों के पास फोन आता है कि आपका अकाउंट बंद होने वाला है, उसे चालू रखने के लिए ओटीपी बताए या फिर एटीएम से संबंधी जानकारी मांगी जाती है। थोड़ी देर में पता चलता है कि उसके बैंक से पैसे निकाल लिए गए हैं। ठग अक्सर फोन पर आपसे कहते हैं कि आपकी लॉटरी लग गई है, इस लिंक पर क्लिक करें और सारा इनाम जीत ले। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे, एक ओटीपी डालेंगे और इनाम जीत लेंगे। लेकिन लिंक पर क्लिक करना भी खतरे से खाली नहीं है। ठग खुद को बैंक अधिकारी के तौर पर पेश करते हैं, अकाउंट की जानकारी अपडेट करने को कहते हैं। ग्राहक अपनी गोपनीय जानकारियां जैसे ही देते हैं, फ्रॉड का पूरा खेल शुरू हो जाता है। लेकिन सावधान, मेल द्वारा भेजे गए किसी अनजान लिंक को क्लिक न करें। धोखेबाज आपके सिस्टम में कोई वायरस डालकर जानकारियां चुरा सकता है। कोई जानकारी ना दे और न ही कोई जानकारी शेयर करे। इसके अलावा एटीएम मशीन में एटीएम का इस्तेमाल करते वक्त या फिर किसी पीओएस मशीन पर कार्ड का इस्तेमाल करते वक्त सतर्क रहे।
अगर हम पिछले डेढ़ दशक की बात करें तो Nagpur में 7000 से अधिक मामले इस श्रेणी में गिने जा सकते हैं। वरिष्ठ अधिकारियों की माने तो हर साल संतरा नगरी में व्हाइट कॉलर और साइबर क्राइम के 300 से अधिक मामले शहर के थानों में दर्ज होते हैं। पर दिक्कत यह है कि साइबर क्राइम का शिकार हुए ज्यादातर पीड़ित तो पुलिस में शिकायत भी दर्ज नहीं करवाते, जिससे अपराधियों का मनोबल और मजबूत होता है। साइबर क्राइम को लेकर सरकार और प्रशासन को जनता को जागरूक करने की दिशा में काम करना चाहिए, क्योंकि अकेले Nagpur में ही हर दिन 30 से ज्यादा मामले दर्ज होते हैं। साइबर अपराध को बड़ी चुनौती बताते हुए खुद पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि वर्ष 2021 में 3,340 शिकायतें प्राप्त हुई है, जिनमें से 1,890 पर कार्रवाई चल रही है। 1,450 केस अभी भी पेंडिंग है। सभी मामलों की जांच हो पाई, इसलिए साइबर सेल को सभी संसाधन उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। ऑनलाइन फ्रॉड के एक मामलों में पुलिस ने पीड़ितों को एक करोड़ चौसठ लाख रुपए लौटाने के लिए कार्रवाई की है। लोग ठगी का शिकार न हो, इसलिए वेबिनार के जरिए लाखों लोगों तक जनजागृति भी की जा रही है। नागरिकों को भी ऐसे मामलों को लेकर सतर्क रहना चाहिए। तो आइए हम सतर्क रहने का संकल्प लें। खातों की जानकारी किसी से शेयर नहीं करेंगे, किसी लालच में गोपनीयता भंग नहीं करेंगे और एक जागरूक नागरिक का फर्ज अदा करेंगे।